इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे एक बहुत जादा confusing topic के बारे में जो की है crocodile और alligator में क्या difference होता है alligator को हिंदी में बोला जाता है घडियाल और crocodile को बोला जाता है मगरमच उसे पहले जान लेते हैं alligator यानि घडियाल के बारे में इनका size हो सकता है 14 feet तक weight होता है 500-1000 pound तक और ये dark green या black color के पाए जाते हैं इनके दातों पर नज़र डालेंगे तो इस रिफ उपर के दाद दिखाते हैं next जान लेते हैं crocodile यानि मगरमच के बारे में इनका size होता है 17 feet तक weight 800-1000 pound से जादा होता है ये घडियाल से जादा heavy होते हैं crocodile light green, brown और light gray के पाए जाते हैं इनका snout यानि मुख के आगे वाला हिसा V-shape का होता है और जादा लंबा होता है as compared to alligator के दातों पर नज़र डालेंगे तो आप देखेंगे कि मगरमच के सिर्फ निचे के पासदात दिखाई देते हैं crocodile बड़े होते हैं as compared to alligator इन दोनों में main difference यह है कि crocodile का V-shape का snout होता है और alligator का U-shape का I hope आपको पता चल गया होगा crocodile और alligator के बीच में main difference So please do like, share the video and subscribe the channel. Thank you for watching